दोस्तों नमस्कार, Baaten sahitya ki चैनल में आपका स्वागत है। science क्रैश कोर्स की श्रृंखला में आज का हमारा टॉपिक है जंतु ऊतक एवं रुधिर। तो आइए दोस्तों, प्रश्नोत्तर माध्यम से जंतु ऊतक एवं रुधिर को हम पूर्ण करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो के अंत में आप इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। जंतुओं में कितने प्रकार के ऊतक पाए जाते हैं? उत्तर चार, उपकला या एपिथेलियमी ऊतक, संयोजी ऊतक, पेशी ऊतक, तंत्रिका ऊतक। प्रश्न संख्या दो, जंतुओं के अंगों की बाहरी पतली परत तथा आंतरिक अंगों के भीतरी स्तर का निर्माण कौन सा ऊतक करता है? उत्तर उपकला या एपिथेलियम ऊतक। प्रश्न संख्या तीन, उपकला ऊतक सहायता करते हैं। उत्तर विसरण, स्रावण, अवशोषण। प्रश्न संख्या चार, एपिथेलियम ऊतक कितने प्रकार का होता है? उत्तर चार, शल्की या शल्काय एपिथेलियम, स्तंभाकार एपिथेलियम, क्यूबाइडल एपिथेलियम और पक्ष्माभी एपिथेलियम। प्रश्न संख्या पाँच, शल्की ऊतक की कोशिकाएं होती है। उत्तर चपटी और अत्यधिक पतली। प्रश्न संख्या छः, शल्की ऊतक किसके स्तर बनाते हैं? उत्तर मुख गुहा, जिह्वा, ग्रास नली तथा आहार नाल के। प्रश्न संख्या सात, शल्की या शल्काभ ऊतक का कार्य है। उत्तर आंतरिक अंगों को सुरक्षा देना तथा रक्तवाहिनियों एवं वायु कोशों में पदार्थों के विसरण में सहायता देना। प्रश्न संख्या आठ, शल्की या शल्काभ एपिथेलियम को जाना जाता है। उत्तर स्तरित शल्की एपिथेलियम। प्रश्न संख्या नौ, स्तंभाकार एपिथेलियम कोशिकाओं के मुक्त सिरे पर होते हैं। उत्तर सूक्ष्म रसांकुर। प्रश्न संख्या दस, घनाकार एपिथेलियम कोशिकाओं में केंद्रक होता है। उत्तर गोलाकार। प्रश्न संख्या ग्यारह, घनाकार एपिथेलियम पाए जाते हैं। उत्तर लार ग्रंथि, श्वेत ग्रंथि तथा वृक्क नलिकाओं में। प्रश्न संख्या बारह, पक्ष्माभी या पक्ष्मल एपिथेलियम ऊतक में कोशिकाएं होती है। उत्तर स्तंभाकार अथवा घनाकार, जिनकी मुक्त सतह पर रोम होते हैं। प्रश्न संख्या तेरह, पक्ष्माभी एपिथेलियम में रोम का कार्य है। ऊतक मुक्त कोशिकाओं अथवा म्यूकस में एपिथेलियम सजीव के ऊपरी विशिष्ट दिशा में गति कराना। प्रश्न संख्या चौदह, पक्ष्माभी एपिथेलियम पाए जाते हैं। उत्तर, अंडवाहिनी, श्वास नली और मुख गुहा में। प्रश्न संख्या पंद्रह, रक्त को छोड़कर सभी संयोजी ऊतकों में कोशिका संरचनात्मक प्रोटीन स्रावित करती है, जिसे कहते हैं। उत्तर, कोलेजन तंतु। प्रश्न संख्या सोलह, कोलेजन तंतु ऊतक को प्रदान करते हैं। उत्तर, शक्ति, प्रत्यास्थता व लचीलापन। प्रश्न संख्या सत्रह, हमारे शरीर में पाए जाने वाले प्रमुख संयोजी ऊतक हैं। उत्तर, अस्थि, उपास्थि, कंडरा, स्नायु, रुधिर, वसीय ऊतक आदि। प्रश्न संख्या अठारह, कंकाल बना है। उत्तर, अस्थि और उपास्थियों से मिलकर। प्रश्न संख्या उन्नीस, शार्क मछलियों का कंकाल तंत्र बना होता है। उत्तर, उपास्थि से। प्रश्न संख्या बीस, एरियोलर उदाहरण है। उत्तर, संयोजी ऊतक का। प्रश्न संख्या इक्कीस, एरियोलर ऊतक पाया जाता है। उत्तर, त्वचा और मांसपेशियों के बीच रक्त नलिका के चारों ओर तथा नसों और अस्थि मज्जा में। प्रश्न संख्या बाईस, एरियोलर ऊतक का कार्य है। उत्तर, अंगों के भीतर खाली जगह को भरना, आंतरिक अंगों को सहारा प्रदान करना और ऊतकों की मरम्मत में सहायता करना। प्रश्न संख्या तेईस, रुधिर है। उत्तर, तरल संयोजी ऊतक। प्रश्न संख्या चौबीस, रुधिर शरीर के भार का कितना प्रतिशत होता है? उत्तर, सात से आठ प्रतिशत। प्रश्न संख्या पच्चीस, एक वयस्क मनुष्य में औसतन कितना रक्त होता है? उत्तर, पाँच से छः लीटर। प्रश्न संख्या छब्बीस, रक्त विलयन है। उत्तर, क्षारीय। प्रश्न संख्या सत्ताईस, रक्त का पीएच है। उत्तर, सात पॉइंट चार। प्रश्न संख्या अट्ठाईस, रक्त में कितने प्रकार के पदार्थ पाए जाते हैं? उत्तर, दो, प्लाज्मा तथा रुधिराणु। प्रश्न संख्या उनतीस, रक्त में प्लाज्मा का भाग कितने प्रतिशत होता है? उत्तर, साठ प्रतिशत। प्रश्न संख्या तीस, प्लाज्मा में किन किन पदार्थों का प्रतिशत है? उत्तर, नब्बे प्रतिशत जल, सात प्रतिशत प्रोटीन, जीरो पॉइंट नौ प्रतिशत लवण, जीरो पॉइंट एक प्रतिशत ग्लूकोज तथा शेष पदार्थ बहुत कम मात्रा में। प्रश्न संख्या इकतीस, पचे हुए भोजन एवं हार्मोन का शरीर में संवहन होता है। उत्तर, प्लाज्मा द्वारा। प्रश्न संख्या बत्तीस, जब प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजेन नामक प्रोटीन निकाल लिया जाता है तो शेष प्लाज्मा को कहा जाता है। उत्तर, सेरम। प्रश्न संख्या तैंतीस, रुधिराणु रक्त का कितना प्रतिशत भाग होता है? उत्तर, चालीस प्रतिशत। प्रश्न संख्या चौंतीस, रुधिराणु को कितने भागों में बांटा गया है? उत्तर, तीन, लाल रक्त कणिका, श्वेत रक्त कणिका, रक्त बिंबाणु। प्रश्न संख्या पैंतीस, स्तनधारियों में लाल रक्त कण होते हैं। उत्तर, उभयातल।
प्रश्न संख्या छत्तीस, लाल रक्त कणिकाओं में केंद्रक की उपस्थिति। उत्तर, नहीं होती है। प्रश्न संख्या सैंतीस, लाल रक्त कणिकाओं में केंद्रक की उपस्थिति नहीं होती है, पर अपवाद के रूप में है जिनमें केंद्रक पाया जाता है। उत्तर, ऊंट एवं लामा नामक स्तनधारी। प्रश्न संख्या अड़तीस, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? उत्तर, अस्थि मज्जा में। प्रश्न संख्या उनचालीस, लाल रक्त कणिकाओं के निर्माण में सहायक होते हैं। उत्तर, protein, iron, vitamin B twelve एवं फॉलिक अम्ल। प्रश्न संख्या चालीस, भ्रूण अवस्था में लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? उत्तर, यकृत व प्लीहा में। प्रश्न संख्या इकतालीस, लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल होता है। उत्तर, बीस से एक सौ बीस दिन। प्रश्न संख्या बयालीस, लाल रक्त कणिकाओं की कब्रगाह किसे कहा जाता है? उत्तर, यकृत व प्लीहा को। प्रश्न संख्या तियालीस, हीमोग्लोबिन में पाया जाने वाला लौह यौगिक है। उत्तर, हेमेटिन। प्रश्न संख्या चौवालीस, लाल रक्त कणिकाओं का मुख्य कार्य है। उत्तर, शरीर की हर कोशिका में ऑक्सीजन पहुंचाना एवं कार्बन डाइऑक्साइड को वापस लाना। प्रश्न संख्या पैंतालीस, हीमोग्लोबिन की मात्रा कम होने पर रोग हो जाता है। उत्तर, रक्त क्षीणता। प्रश्न संख्या छियालीस, बयालीस सौ मीटर की ऊंचाई पर लाल रक्त कणिकाओं में वृद्धि हो जाती है। उत्तर, तीस प्रतिशत। प्रश्न संख्या सैंतालीस, सोते वक्त लाल रक्त कणिकाओं में कमी हो जाती है। उत्तर, पाँच प्रतिशत। प्रश्न संख्या अड़तालीस, लाल रक्त कणिकाओं की संख्या ज्ञात की जाती है। उत्तर, हीमोसाइटोमीटर से। प्रश्न संख्या उनचास, श्वेत रक्त कणिकाएं आकार व रचना में किसके समान होती है? उत्तर, अमीबा। प्रश्न संख्या पचास, श्वेत रक्त कणिकाओं का निर्माण होता है। उत्तर, अस्थि मज्जा, लिम्फ नोड, कभी-कभी यकृत और प्लीहा में। प्रश्न संख्या इक्यावन, श्वेत रक्त कणिकाओं का जीवन काल होता है। उत्तर, दो से चार दिन। प्रश्न संख्या बावन, श्वेत रक्त कणिकाओं की मृत्यु होती है। उत्तर, रक्त में। प्रश्न संख्या तिरपन, श्वेत रक्त कणिकाओं का मुख्य कार्य है। उत्तर, शरीर को रोगों के संक्रमण से बचाना। प्रश्न संख्या चौवन, श्वेत रक्त कणिकाओं का सबसे अधिक भाग बना होता है। उत्तर, न्यूट्रोफिल कणिकाओं का। प्रश्न संख्या पचपन, आरबीसी एवं डब्ल्यूबीसी का अनुपात है। उत्तर, छह सौ अनुपात एक। प्रश्न संख्या छप्पन, रक्त बिंबाणु का निर्माण होता है। उत्तर, अस्थि मज्जा में। प्रश्न संख्या सत्तावन, रक्त बिंबाणु का जीवन काल होता है। उत्तर, तीन से पाँच दिन। प्रश्न संख्या अट्ठावन, रक्त बिंबाणु का मुख्य कार्य है। उत्तर, रक्त का थक्का बनाने में मदद करना। प्रश्न संख्या उनसठ, रक्त का थक्का बनाने में कौन सा विटामिन सहायता करता है? उत्तर, विटामिन के। प्रश्न संख्या साठ, यदि एक व्यक्ति की लाल रुधिर कणिकाओं को अन्य व्यक्ति के रक्त सीरम में रख दिया जाए तो लाल रुधिर कणिकाओं के मध्य किसकी आशंका रहती है? उत्तर, सम्मोहन की।
प्रश्न संख्या इकसठ, यदि उपयुक्त वर्णित व्यक्तियों के मध्य रक्ताधान कर दिया जाए तो ग्राही की हो जाती है। उत्तर, मृत्यु। प्रश्न संख्या बासठ, रुधिर में उपस्थित लाल रुधिर कणिकाओं की झिल्ली पर प्रतिजन पाए जाते हैं। उत्तर, दो, प्रतिजन ए और प्रतिजन बी। दोस्तों, प्रतिजन को एंटीजन भी कहा जाता है। प्रश्न संख्या तिरसठ, रुधिर सीरम में प्रतिरक्षी उपस्थित होते हैं। उत्तर, दो, प्रतिरक्षी ए तथा प्रतिरक्षी बी। दोस्तों, प्रतिरक्षी को एंटीबॉडी कहा जाता है। प्रश्न संख्या चौंसठ, प्रतिजन की उपस्थिति के आधार पर लैंडस्टीनर ने रुधिर को कितने भागों में विभाजित किया है? उत्तर, चार, ए, बी, ए बी तथा ओ। प्रश्न संख्या पैंसठ, रुधिर वर्ग ए वाले व्यक्तियों की लाल रुधिर कणिकाओं पर प्रतिजन पाया जाता है। उत्तर, ए। प्रश्न संख्या छियासठ, भारत में लगभग कितने प्रतिशत व्यक्तियों का रुधिर वर्ग ए होता है? उत्तर, पच्चीस प्रतिशत। प्रश्न संख्या सड़सठ, रुधिर वर्ग बी वाले व्यक्तियों की लाल रुधिर कणिकाओं पर प्रतिजन पाया जाता है। उत्तर, बी। प्रश्न संख्या अड़सठ, भारत में लगभग कितने प्रतिशत व्यक्तियों का रुधिर वर्ग बी होता है? उत्तर, पैंतीस प्रतिशत। प्रश्न संख्या उनहत्तर, रुधिर वर्ग ए बी वाले व्यक्तियों की लाल रुधिर कणिकाओं पर प्रतिजन पाया जाता है। उत्तर, ए तथा बी। प्रश्न संख्या सत्तर, भारत में लगभग कितने प्रतिशत व्यक्तियों का रुधिर वर्ग ए बी होता है? उत्तर, लगभग दस प्रतिशत। प्रश्न संख्या इकहत्तर, रुधिर वर्ग ए बी वाले व्यक्तियों के रुधिर सीरम में प्रतिरक्षी होते हैं। उत्तर, अनुपस्थित। प्रश्न संख्या बहत्तर, रुधिर वर्ग ओ वाले व्यक्तियों की लाल रुधिर कणिकाओं पर प्रतिजन पाया जाता है। उत्तर, ए तथा बी की अनुपस्थिति इसमें रहती है। प्रश्न संख्या तिहत्तर, रुधिर वर्ग ओ में प्रतिजन की अनुपस्थिति के कारण इन्हें नाम दिया गया है। उत्तर, शून्य वर्ग। प्रश्न संख्या चौहत्तर, स्वस्थ व्यक्ति का रुधिर रोगी को दिया जाना कहलाता है। उत्तर, रक्ताधान। प्रश्न संख्या पचहत्तर, प्रतिजन तथा प्रतिरक्षी की परस्पर क्रिया होने से लाल रुधिर कोशिकाएं आपस में चिपकने लगती है, इसे कहते हैं रक्त सम्मोहन। प्रश्न संख्या छिहत्तर, सार्वत्रिक दाता रुधिर वर्ग है। उत्तर, ओ। प्रश्न संख्या सतहत्तर, सार्वत्रिक ग्राही रुधिर वर्ग है। उत्तर, ए बी। प्रश्न संख्या अठहत्तर, रुधिर वर्गों की पहचान किसके द्वारा की गई है? उत्तर, लैंडस्टीनर द्वारा। प्रश्न संख्या उनहत्तर, किसने अनुसंधान किया कि मनुष्यों में प्रतिजन ए तथा बी के अतिरिक्त एक अन्य प्रतिजन आर एच फैक्टर भी होता है?
उत्तर, लैंडस्टीनर तथा विनर ने। प्रश्न संख्या अस्सी, लैंडस्टीनर तथा विनर ने किस पर अनुसंधान किया? उत्तर, मकाका रिसस नामक बंदर पर। प्रश्न संख्या इक्यासी, जिन व्यक्तियों के रुधिर में आर एच कारक उपस्थित होता है उन्हें कहते हैं? उत्तर, आर एच धनात्मक। प्रश्न संख्या बयासी, जिन व्यक्तियों के रुधिर में आर एच कारक अनुपस्थित होता है उन्हें कहते हैं? उत्तर, आर एच ऋणात्मक। प्रश्न संख्या तिरासी, समान रुधिर वर्ग किंतु भिन्न आर एच कारक वाले व्यक्तियों के मध्य रक्ताधान कराने पर रुधिर सम्मोहन हो जाने से रोगी की हो सकती है। उत्तर, मृत्यु। प्रश्न संख्या चौरासी, आर एच ऋणात्मक वाली स्त्री का विवाह आर एच धनात्मक वाले पुरुष से होने के उपरांत यदि माता के गर्भ में आर एच धनात्मक वाला भ्रूण परिवर्तित होता है तो इस दशा में उत्तर, माता एवं भ्रूण के रुधिर के परस्पर मिलने से माता के गर्भाशय में आर एच प्रतिरक्षी का निर्माण हो जाता है। प्रश्न संख्या पिचासी, माता के गर्भाशय में पूर्व में बने आर एच प्रतिरक्षी इस भ्रूण के प्रतिजन के साथ परस्पर क्रिया कर रुधिर सम्मोहन करने लगते हैं, इसे कहते हैं। उत्तर, रुधिर लयनता। प्रश्न संख्या छियासी, रुधिर लयन के फलस्वरूप भ्रूण की लाल रुधिर कणिकाएं तेजी से नष्ट होने लगती है, इस रोग को कहते हैं। उत्तर, गर्भ रक्ताणुकोरता। प्रश्न संख्या सत्यासी, गर्भ रक्ताणुकोरता रोग के कारण क्या प्रभाव पड़ता है? उत्तर, अधिकतर भ्रूणों की मृत्यु माता के गर्भाशय में ही हो जाती है। प्रश्न संख्या अट्ठासी, गर्भ रक्ताणुकोरता रोग से ग्रसित वे शिशु जो जीवित उत्पन्न होते हैं वे प्रभावित रहते हैं। उत्तर, अत्यधिक कमजोर तथा रक्तहीनता से ग्रसित होता है तथा शिशुओं की यकृत वाहिनियों के अवरुद्ध हो जाने से इन्हें यकृत शोथ या हेपेटाइटिस हो जाता है। प्रश्न संख्या नवासी, गर्भ रक्ताणुकोरता रोग का समाधान है। उत्तर, आर एच ऋणात्मक वाली स्त्री से आर एच धनात्मक वाला शिशु उत्पन्न होते ही माता को 24 घंटे के भीतर अपूर्ण प्रति आर एच का इंजेक्शन लगवाया जाए। प्रश्न संख्या नब्बे, मनुष्य में रुधिर वर्गों का नियंत्रण एक जीन के कितने विकल्पियों द्वारा होता है? उत्तर, तीन। प्रश्न संख्या इक्यानवे, विकल्पी की उपस्थिति के आधार पर मनुष्य में कितने जीन प्रारूप पाए जाते हैं? उत्तर, छः। प्रश्न संख्या बानवे, रुधिर वर्ग ओ वाली स्त्री का विवाह रुधिर वर्ग ए बी वाले प्रारूप से होने पर उनसे उत्पन्न शिशुओं में पाए जाने वाले रुधिर वर्गों की संभावना है। उत्तर, पचास प्रतिशत ए तथा पचास प्रतिशत बी। प्रश्न संख्या तिरानवे, टूटी फूटी अशक्त कोशिका का भक्षण करके रुधिर को स्वच्छ एवं स्वस्थ कौन रखता है? उत्तर, श्वेत रुधिर कणिका। प्रश्न संख्या चौरानवे, पेशी ऊतक बना होता है। उत्तर, लंबे व बेलनाकार तंतुओं से।
प्रश्न संख्या पचानवे, शरीर में होने वाली गति किसके कारण होती है? उत्तर, पेशी ऊतक के कारण। प्रश्न संख्या छियानवे, हृदय की धड़कन तथा भोजन नली में संकुचन और प्रसार किसके कारण होता है? उत्तर, पेशी ऊतक के कारण। प्रश्न संख्या सत्तानवे, शरीर में कितने प्रकार के पेशी ऊतक पाए जाते हैं? उत्तर, तीन, रेखित पेशी, अरेखित पेशी, हृदय पेशी। प्रश्न संख्या अट्ठानवे, रेखित पेशी है। उत्तर, कंकाल पेशी या ऐच्छिक पेशी। प्रश्न संख्या निन्यानवे, अरेखित पेशी है। उत्तर, चिकनी पेशी या अनैच्छिक पेशी। प्रश्न संख्या सौ, तंत्रिका ऊतक की कोशिका को कहते हैं। उत्तर, न्यूरॉन। प्रश्न संख्या 101, हमारे शरीर में उष्मीय कुचालक का कार्य करने वाला ऊतक है। उत्तर, वसामय ऊतक। प्रश्न संख्या 102, वह संयोजी ऊतक जो मांसपेशियों को अस्थियों से जोड़ता है कहलाता है। उत्तर, कंडरा। प्रश्न संख्या 103, लिंगामेंट व टंडन होते हैं। उत्तर, संयोजी तंतुमय ऊतक। प्रश्न संख्या 104, ऊंट का कुबड़ किस ऊतक का बना होता है? उत्तर, वसामय ऊतक। प्रश्न संख्या 105, आहार नाल की श्लेष्मक झिल्ली म्यूकोसा का निर्माण होता है। उत्तर, स्तंभी एपिथेलियम के द्वारा। प्रश्न संख्या 106, सबसे लंबी कोशिकाएं होती है। उत्तर, तंत्रिका तंत्र की। प्रश्न संख्या 107, अरेखित मांसपेशियां पाई जाती है। उत्तर, आमाशय में। प्रश्न संख्या 108, रेखित पेशियों का काम है। उत्तर, ऐच्छिक गतियों का संचालन करना। प्रश्न संख्या 109, अस्थि किस प्रकार का ऊतक है? उत्तर, संयोजी ऊतक का। प्रश्न संख्या 110, तंत्रिका कोशिका में उद्दीपन विद्युत व रासायनिक संकेतों के रूप में संचरित होते हैं, जिन्हें कहते हैं। उत्तर, आवेग। तो दोस्तों, ये थे आज के जंतु ऊतक एवं रुधिर के 110 महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों, अब आप हमसे न केवल YouTube के माध्यम से बल्कि Facebook के माध्यम से भी आप Baaten sahitya ki चैनल से जुड़ सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको Facebook पर जाकर Baaten sahitya ki पेज को सर्च करना होगा और वहां से उसे लाइक व फॉलो करें। आप YouTube के माध्यम से Baaten sahitya ki चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन पर क्लिक करके आप लेटेस्ट वीडियो की जानकारी ले सकते हैं। आप Twitter के माध्यम से भी Baaten sahitya ki चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और Blogger के माध्यम से भी आप Baaten sahitya ki चैनल पर पहुंच सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ने का प्रयास करें। धन्यवाद दोस्तों।
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.